हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे फिर से Federal Bank की। Federal Bank जिसने नीचे के लेवल से अच्छी खासी वेल्थ क्रिएट करके दी थी, अब ऊपर एक रेजिस्टेंस ऐसा फेस कर रहा है जिसको अगर क्रॉस करता है तो काफ़ी अच्छा मोमेंटम इसके अंदर बनता हुआ नजर आ सकता है और एक अच्छा बेस क्रिएट करता हुआ नजर आ रहा है। ये लो साइड इसके अंदर लिमिटेड है बट अप साइड इसके अंदर अच्छी खासी बनकर आती है। तो वीकली चार्ट के ऊपर देखते हैं किस टाइप से ये स्टॉक जो है नजर आता है। तो आप देखिए वीकली चार्ट के ऊपर जो हमने लगा रखा है चार्ट, उसके अंदर कुछ ट्रेंड लाइन्स हमने ड्रॉ कर रखी हैं। वीकली चार्ट में सबसे पहले देखते हैं आरएसआई किस टाइप से दिखाई देती है। 51.64 की है, यानी स्ट्रेंथ थोड़ी सी कम है बट स्टिल स्ट्रेंथ है कि आने वाले टाइम में अगर इसका टाइम कंसोलिडेशन थोड़ा सा और होता है तो ये स्टॉक जो है और अच्छा बनता हुआ नजर आ सकता है। यहाँ पर देखिए एक रेजिस्टेंस ये फेस करता हुआ इस लाइन के ऊपर नजर आता है। नीचे की लाइन देखिए, यहाँ पर ये हमेशा से सपोर्ट लेता हुआ नजर आता है। काफ़ी अच्छी सपोर्ट लाइन है पिछले दो साल की, आप देख रहे हैं लगभग 2020 से इस लाइन के ऊपर मल्टीपल टाइम, वीकली चार्ट है इसलिए आपको कैंडल्स इस टाइप की दिखाई दे रही हैं। मल्टीपल टाइम्स इसी जो लाइन है इसके ऊपर इसने जो है सपोर्ट लिया है। अगर हम देखें इस टाइप से यहाँ पर सपोर्ट लिया, अगेन जो बीच की लाइन है आप देखिए यहाँ पर इसने रेजिस्टेंस फेस करता रहा। जैसे ही इस लाइन को इसने ब्रेक किया तो स्टॉक जो है ऊपर की लाइन पे जाता हुआ नजर आया। अगेन जो स्टॉक है नीचे आया, इस लाइन के ऊपर ही इसने सपोर्ट लिया, अगेन अपनी ऊपर की लाइन को टच किया, वहाँ पर इसने फिर से रेजिस्टेंस फेस किया, नीचे की लाइन को फिर इसने सपोर्ट लिया और अगेन जो है स्टॉक जो है अभी नीचे की लाइन तक नहीं आया, बीच में ही है, बट ऊपर जो है रेजिस्टेंस फेस कर रहा है किस टाइप से। तो इसके ऊपर हम बात करते हैं कहाँ पर ये रेजिस्टेंस फेस कर रहा है इस टाइम पे। तो आप इसे क्लोजली देख सकते हैं। अगर आप इसमें किसी भी टाइप का इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं या फिर ट्रेडिंग कर रहे हैं तो ये लेवल्स और ये लाइंस आपके बिल्कुल चार्ट के ऊपर होनी चाहिए ताकि आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस जोन ध्यान में रहे, कहाँ पर आपको स्टॉप लॉस लगाना अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हैं और इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो कहाँ पर आपको स्टॉक बिल्कुल जहाँ पर रिस्क रिवार्ड रेशियो अच्छा बने, कहाँ तक स्टॉक नीचे आ सकता है वहाँ पर लिया जा सके। इसी को हम देखते हैं डेली चार्ट के ऊपर। तो डेली चार्ट के ऊपर ये पूरा का पूरा स्टॉक आपको इस टाइप से दिखाई देगा। जैसे मैंने आपको बताया कि यहाँ पर काफ़ी टाइम इसने इस जोन के अंदर निकाला और उसके बाद देखिए यही लाइन्स हमने जब एक्सटेंड की तो ये लाइन्स जो है इस टाइप से आपको दिखाई दे रही हैं आगे तक। तो ऊपर का जो लेवल है, सबसे पहला जो रेजिस्टेंस इसका बना हुआ है वो रेजिस्टेंस है हंड्रेड का लेवल। तो हंड्रेड का लेवल जब निकालता है, इस लेवल के आसपास स्टॉक काफ़ी बार जाता है बट वहाँ से रिजेक्ट होता है। और उसके बाद ऊपर का जो लेवल है 104 और 105 का लेवल है। 105 के लेवल के ऊपर की जब क्लोजिंग आती है तब ये स्टॉक जो है 112 114 रुपये तक जाता हुआ नजर आ सकता है, जो कि लेवल बनते हैं इस टाइप से। स्टिल अभी भी स्टॉक जो है एक अप ट्रेंड में है, टाइम कंसोलिडेशन बिल्कुल हो रहा है इसके अंदर। तो अभी 96 के आसपास है, हंड्रेड रुपीज़ का पहला रजिस्टेंस है, 105 का दूसरा रजिस्टेंस है, उसके बाद स्टॉक जो है 112 114 के लेवल तक जाता हुआ नजर आ सकता है। अब देखते हैं नीचे की साइड में क्या बनता है, रिस्क क्या है इसके अंदर। पहला लेवल जो है 93 का है, सेकंड 90 और तीसरा जो बनेगा 85 रुपीज़ का बनेगा। तो इन लेवल्स के ऊपर आपको नज़र रखना है। ये लाइन काफ़ी स्ट्रॉन्ग, जैसे मैंने आपको दिखाया पिछले दो साल से इस लाइन के ऊपर ही है। नीचे की जो सपोर्ट लाइंस हैं अब दोनों यहाँ पर मिलती हुई भी नज़र आ रही हैं। तो आप देखेंगे कि जो नीचे की लाइंस हैं वो पिछले दो साल से इन लाइंस को इसने ब्रेक नहीं किया है। तो आपको इन लाइंस के ऊपर ही, इसके आसपास कहीं पर भी आता है तो बिना डरे इसके अंदर आप जो है अकोमुलेशन कर सकते हैं। पहला लेवल नीचे का 93, देन 90 और उसके बाद 85 का लेवल्स बनता है। ऊपर का लेवल 100, देन 105 और उसके बाद ये स्टॉक जो है 112, 114 के जोन तक जा सकता है। पर अच्छा मोमेंटम के साथ जाएगा और कंसोलिडेशन हुआ है तो हो सकता है इस लाइन को ब्रेक करे और ब्रेक करने के बाद 128 से लेकर 132 के लेवल तक भी ये स्टॉक जो है जाता हुआ नजर आ सकता है। अगर डेली चार्ट पे देखें आरएसआई जो है 45.68 की है, तो यहाँ पर भी हल्की सी वीकनेस जरूर है बट स्टिल इतनी वीकनेस नहीं है। तो यहाँ पर आने वाले टाइम में और स्ट्रेंथ आती हुई नज़र आ सकती है। इन लेवल्स को लगा के रखिए, ध्यान रखिए और ट्रेंड लाइन्स को लगा के रखिए। थैंक यू, धन्यवाद।